Hello everyone, good afternoon, welcome back to Parcham. आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जिस टॉपिक से रिसेंटली एग्जाम में क्वेश्चन देखे गए हैं और टॉपिक का नाम है Carbon एंड इट्स यौगिक, Carbon और उसके यौगिक, ठीक है ना, Carbon और उसके कंपाउंड्स के बारे में हम बात करेंगे। तो अगर आप नाइन्थ टेंथ क्लास में हैं तो भी आपके लिए टॉपिक यूजफुल है, नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी यूजफुल हो जाएगा क्योंकि अभी एथेनॉल पॉलिसी वगैरह काफ़ी न्यूज़ में है, ठीक है ना। इसके अलावा मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाया था कि किस तरीके से जो ब्राज़ील है, ब्राज़ील ने शुगर के एक्सपोर्ट को बैन करा था, प्रतिबंधित किया था क्योंकि उसको एथेनॉल को डेवलप करना था। वैसे ही भारत सरकार भी एथेनॉल पे काम कर रही है, कई सारे प्लांट्स लगा रही है, है ना, क्योंकि एथेनॉल को हम पेट्रोल में मिला सके, क्योंकि एथेनॉल जो होता है उसकी ऑक्टेन नंबर बहुत ज़्यादा होती है, है ना। तो हम बहुत सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में एक क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन ऑफ the day, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो सभी स्टूडेंट जो भी competitive exam की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी वन डे एग्जाम, चाहे वो SSC का होगा हो या फिर आपका रेलवे का हो या आप अपने स्टेट का कोई एग्जाम दे रहे हो, तो सभी के लिए ये टॉपिक बेनिफिशियल होने वाला है। तो आप लोगों से मैं कहूँगी कॉपी पेन लेके बैठिए जिससे आप नोट्स को प्रिपेयर कर सकें। अगर नोट्स प्रिपेयर नहीं करना चाहते हैं तो परचम की website पे आपको पीडीएफ अवेलेबल होगा, आप उसे वहाँ से ले सकते हैं, और नहीं तो आप स्क्रीनशॉट तो ले ही सकते हैं। आइए हम बात करेंगे Carbon और उसके कंपाउंड्स के बारे में। सो, फटाफट लिंक को एक बार क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे Carbon के बारे में। अगर Carbon के बारे में बात करें तो Carbon, Carbon का जो नंबर होता है वो छः होता है और इसका जो मास होता है वो बारह होता है। किसी भी एटम का जो नंबर होता है वो बताता है कि उस एटम में कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। इसका ये मतलब हुआ कि Carbon के पास छः इलेक्ट्रॉन है। छह इलेक्ट्रॉन है मतलब पहली ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन और अगली ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन होंगे। मतलब इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे, वन टू थ्री फोर। अब ये चार इलेक्ट्रॉन है तो इसके पास दो रास्ते हैं, या तो चार इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट कर दे या कहीं से चार इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर ले, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाता। इसलिए क्या करता है कि वो दूसरे एटम के पास जाता है और कहता है कि आओ हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेते हैं, पार्टनरशिप कर लेते हैं, क्योंकि इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार इलेक्ट्रॉन हैं। तो Carbon दूसरे एटम के साथ इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉन की क्या करता है, शेयरिंग करता है। और इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से जो बॉन्ड बनते हैं ना वो कोवैलेंट बॉन्ड कहलाते हैं। अगर हिंदी में बात करते हैं तो वो सहसंयोजी बंध कहलाते हैं। तो Carbon क्या करता है, कोवैलेंट बॉन्ड बनाता है। इसलिए पूरे यूनिवर्स में सबसे अधिक मात्रा में अगर किसी के कंपाउंड प्रेजेंट है तो वो है Carbon. तो सबसे अधिक मात्रा में किसी भी एलिमेंट के अगर यौगिक प्रेजेंट है तो वो कौन है, Carbon है। आपको रीजन समझ में आया होगा कि Carbon के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में केवल चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो वो चार इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर लेता है, पार्टनरशिप कर लेता है और कोवैलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। Is that clear? आइए अब इसी पे आधारित हम क्वेश्चंस को करना शुरू करते हैं।
पहला क्वेश्चन है, the electronic configuration of an element is found to be two four. कोई एक एलिमेंट है जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो और चार है, मतलब पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है, अगली कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है। How many bond can one carbon atom form in a compound? तो यहाँ पे जो Carbon एटम है वो कितने बॉन्ड्स को क्रिएट कर सकते हैं? तो आउटर मोस्ट में चार इलेक्ट्रॉन है, तो ये चार इलेक्ट्रॉन चार Carbon के साथ पेयरिंग कर सकते हैं, मतलब चार कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन हो सकता है, है ना। जैसे कि अगर हम बात करते हैं सी एच फोर मीथेन के बारे में बात करते हैं तो इसमें भी Carbon क्या करता है, चार हाइड्रोजन के साथ पार्टनरशिप कर लेता है और कोवेलेंट बॉन्ड बना लेता है, इसको ही आप मीथेन कहते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, मतलब फोर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Carbon. तो Carbon जो होता है एक Non - Metal सब्सटेंस है और हमें पता है जो Non - Metal होते हैं वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, राइट। और जनरली Carbon के जो कंपाउंड होता है जैसे कि मीथेन, एथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन, ये सभी कौन होती हैं, गैसेस होती हैं, तो ऑलमोस्ट वो सभी क्या होती हैं, पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होती हैं। लेकिन हर कहीं कुछ ना कुछ एक्सेप्शन जरूर होते हैं, जैसे कि अगर हम बात करते हैं ग्रेफाइट के बारे में, ग्रेफाइट भी छह Carbon से बना हुआ है, लेकिन graphite good conductor of electricity है। मगर इन जनरल अगर हम बात करते हैं तो Carbon जो होते हैं वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, मतलब जो सेकेंड स्टेटमेंट है वो तो सही है। अगली बात कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पे जो कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, हमने दिखाया आपको कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट पे चार इलेक्ट्रॉन है जो कि कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं। कैसे बनते हैं कोवेलेंट बॉन्ड? शेयरिंग से बनते हैं, पार्टनरशिप से बनते हैं। अब पार्टनर जो है वो कह रहा है कि नहीं अब मैं दूसरा पार्टनर देख लूंगा, तुम्हारे साथ जम नहीं रही है, वो छोड़ के चला गया। मतलब ये जो बॉन्ड होते हैं ना वो स्ट्रॉन्ग नहीं होते, कमजोर होते हैं। मतलब इनके, अ, जो मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं, इनके बॉइलिंग पॉइंट्स बहुत कम होते हैं और कोवेलेंट बॉन्ड कैसे होते हैं, कमजोर होते हैं। तो अब इसी आधार पे जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है उसी आधार पे आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। Carbon compound के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो पहला तो ये कि Carbon कंपाउंड जो होते हैं वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। Carbon कंपाउंड जो कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं वो बहुत ही ज्यादा वीक होते हैं या फिर स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं। तो टू एंड थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, मतलब ऑप्शन बी। थ्योरी को समझ पाए हो? थ्योरी को अगर समझा है तो आंसर करने में आसानी होगी। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखते हैं, देखिए आयनिक कंपाउंड और कोवेलेंट कंपाउंड में क्या अंतर होता है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं salt के बारे में, salt मतलब हमारा NaCl। NaCl में क्या होता है, Na पॉजिटिव होता है और Cl नेगेटिव होता है। तो जब प्लस और माइनस के कारण जो अट्रैक्शन फोर्स है, प्लस और माइनस के अट्रैक्शन फोर्स के कारण जो बॉन्ड बनते हैं वो आयनिक बॉन्ड होते हैं। और प्लस और माइनस के बीच में अट्रैक्शन फोर्स है और ये फोर्स वो बहुत स्ट्रांग होता है। स्ट्रांग होता है मतलब इसके मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा होते हैं, इनके बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा होते हैं और आसानी से इनको ब्रेक नहीं किया जा सकता। तो salt में कौन सा बॉन्ड हो जाएगा, salt में आपको आयनिक बॉन्ड देखने को मिलेगा।
और salt आपने सुना होगा, क्रिस्टल्स जो होते हैं salt के, उनसे इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती। तो ये ionic compound generally solid form में होते हैं और इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती, लेकिन जब आयनिक कंपाउंड का लिक्विड वर्जन होता है तो उससे इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाती है। मतलब नमक जब सॉलिड फॉर्म में है तो वो करंट को पास नहीं करेगा, लेकिन वही नमक को पानी में घोल दो और अब करंट को पास कराओ तो वो आसानी से करंट को पास कर देगा। तो आपको समझ में आया होगा कि आयनिक बॉन्ड कैसे बनते हैं। एक बार वापस रिपीट करती हूँ, आयनिक बॉन्ड जो है वो प्लस और माइनस के अट्रैक्शन फोर्स के कारण बनते हैं। आयनिक बॉन्ड जो है इसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, ठीक है। आयनिक बॉन्ड जो होते हैं वो काफी स्ट्रॉन्ग होते हैं, इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई होते हैं। जनरली आयनिक बॉन्ड से बने हुए कंपाउंड जो होते हैं वो सॉलिड होते हैं, लेकिन इसका जो लिक्विड वर्जन होता है उससे करंट का फ्लो हो जाता है। अगर हम कोवेलेंट बॉन्ड की बात करते हैं तो अभी हमने देखा इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से, पार्टनरशिप से, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन मूव नहीं हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर नहीं कर रहे हो, केवल इलेक्ट्रॉन की क्या कर रहे हो, शेयरिंग कर रहे हो, तो वहां पे कोवेलेंट बॉन्ड बनेंगे। कोवेलेंट बॉन्ड Non - Metal और Non - Metal के बीच में ही बनते हैं, जबकि आयनिक बॉन्ड देखिए सोडियम यहाँ पे Metal था और क्लोरीन Non - Metal था, तो आयनिक बॉन्ड जो है वो Non - Metal और Metal के बीच में बन जाते हैं, लेकिन कोवेलेंट बॉन्ड केवल और केवल नॉन, Non - Metal और Non - Metal के बीच में बनते हैं, जैसे कि मीथेन, Carbon भी Non - Metal है और हाइड्रोजन भी Non - Metal है, तो Non - Metal और Non - Metal के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। इसमें इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। ये बॉन्ड काफी कमजोर होते हैं, पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं और आसानी से ब्रेक किए जा सकते हैं, क्योंकि इनके मॉलिक्यूल के बीच में वीक अट्रैक्शन फोर्स है, जबकि आयनिक बॉन्ड में स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फोर्स होता है और कोवेलेंट बॉन्ड में वीक अट्रैक्शन फोर्स होता है। तो यहां से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस जो एग्जाम में फ्रेम होते हैं, अगर स्टेबल को आप समझ पाए हैं तो आपका बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं what is the common name of ethanoic acid. Ethanoic acid का कॉमन नेम क्या है? हम यूज भी करते हैं इसे एसिटिक Acid. एथेनोइक Acid को ही हम एसिटिक Acid के नाम से जानते हैं और एसिटिक Acid का फॉर्मूला है C H three C O O H. Directly exam में फॉर्मूला पूछ लिया जाता है कि एसिटिक Acid का फॉर्मूला क्या है, तो C H three C O O H होता है। इसे ही हम एथेनोइक Acid के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, C H three C O O H. और सी ओ ओ एच जो ग्रुप है ये कार्बोक्सिलिक Acid कहलाता है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे a compound, a carbon compound contain two atom of carbon. कोई Carbon compound है हमें नहीं पता, लेकिन उसमें दो Carbon एटम है, तो उसका नाम क्या होगा? तो देखिएगा यहाँ पे एक छोटी सी टेबल होती है कि अगर कोई भी कंपाउंड है उसमें जितने Carbon प्रेजेंट है उसके हिसाब से उनका नामकरण किया जाता है। कोई एटम है उसमें एक Carbon है तो उसको मीथेन बोल दो, दो Carbon है तो उसे एथेन बोल दो, तीन Carbon है तो उसे प्रोपेन, मीथेन एथेन प्रोपेन बोल दो, चार Carbon है तो उसे ब्यूटेन बोल दिया जाता है, पांच Carbon होते हैं तो उसे प्रोपेन सॉरी पेंटेन बोल दिया जाता है। तो मीथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन और पेंटेन।
एक Carbon मीथेन, दो Carbon एथेन, तीन Carbon प्रोपेन, चार Carbon ब्यूटेन और पांच Carbon क्या कहलाते हैं, पेंटेन। तो इनका जो Carbon का संख्या होती है ना किसी भी कंपाउंड में, उसके आधार पे इनका नामकरण किया जाता है। पूछा जा रहा है कोई भी Carbon कंपाउंड है उसमें दो Carbon के एटम है, तो उसे आप क्या कहोगे, तो उसे आप क्या कहोगे, एथेन कहोगे। चार होते तो ब्यूटेन कहते, एक होता तो मीथेन कहते और तीन होता तो प्रोपेन कहते, पांच होता तो पेंटेन कहते। बात समझ में आ रही तो ऑप्शन भी बिल्कुल सही हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिएगा नामकरण के लिए यहाँ पे तीन हमारे पास है, एल्केन, एल्केन, एल्कीन और एल्काइंस। एल्केन, एल्कीन और एल्काइंस। अब इनका नामकरण कैसे होता है कि Carbon और Carbon के बीच में जो बॉन्ड होता है ना, वो कैसा बॉन्ड है, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है, डबल कोवेलेंट बॉन्ड है या फिर ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड है। अगर Carbon और Carbon के बीच में आपको सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड दिखता है तो वो एल्केन्स कहलाते हैं। तो एल्केन में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होते हैं। अगर आपको डबल बॉन्ड दिखते हैं तो वो एल्कीन कहलाते हैं और अगर आपको ट्रिपल बॉन्ड दिखते हैं तो वो एल्काइन कहलाते हैं। तो आप इनके फॉर्मूले से भी इनको आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये एल्केन है, एल्कीन है या एल्काइंस है। सिंगल एल्केन, डबल एल्कीन्स और ट्रिपल जो है वो एल्काइंस कहलाते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर Carbon कंपाउंड्स को तो मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूँ, एक सैचुरेटेड और एक अनसैचुरेटेड Carbon कंपाउंड्स, तो जो सिंगल बॉन्ड वाले होते हैं एल्केन्स, ये सैचुरेटेड होते हैं। क्या होते हैं ये, सैचुरेटेड Carbon कंपाउंड्स होते हैं। जबकि जो डबल और ट्रिपल बॉन्ड वाले होते हैं वो अनसैचुरेटेड होते हैं। क्या होते हैं ये, अनसैचुरेटेड होते हैं। तो आप यहाँ पे क्लासीफाई कर सकते हो सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। अब यहाँ पे देखिए एल्केन्स के लिए फॉर्मूला कैसे निकालोगे आप। एल्केन्स के लिए फॉर्मूला निकालने का ट्रिक होता है C N H two N plus two. जैसे आपसे पूछ लिया जाए कि ब्यूटेन का फॉर्मूला बताओ, तो आपको याद रखना है कि मैंने सिखाया है methane, ethane, propane, butane. Butane का मतलब है चार Carbon, तो एन की जगह फोर को पुट कर दीजिए, तो C four H two into four plus two मतलब सी फोर एच टेन जो हो जाएगा ये ब्यूटेन का फॉर्मूला हो जाएगा। इस फॉर्मूले का यूज करके C N H two N plus two का यूज करके आप एल्केन्स के फॉर्मूला निकाल सकते हो। मीथेन एक carbon, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane and decane. तो आपको एग्जाम में जो है वो पेंटेन तक ही जनरली देखा जाता है, तो इनके फॉर्मूले आप C N H two N plus two से निकाल सकते हो, ठीक है ना। और ये आपके सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं alkane C N H two N plus two. अब एल्कीन और एल्काइंस की बात करते हैं जो कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। तो एल्कीन का फॉर्मूला देखिए, यहाँ से ये प्लस टू हटा दीजिए, मतलब C N H two N alkene है, और एल्काइंस का formula C N H two N minus two होता है। तो डायरेक्टली आपको एग्जाम में क्वेश्चन फॉर्मूले से मिलेंगे। तो एल्केन का फॉर्मूला, एल्कीन का और एल्काइन का फॉर्मूला आपको देखने को मिल रहा है। इनमें Carbon के नंबर याद रखेंगे। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स फ्लोरिन्स की नहीं है। फ्लोरिन्स, फ्लोरिन जो होता है वो एक अपर रूप या एलोट्रोप होता है Carbon का।
तो फुलरिन क्या है, जैसे कि ग्रेफाइट है, डायमंड है, है ना, वैसे ही फुलरिन भी क्या है, एक एलोट्रोप है या अपर रूप होता है Carbon का। अब यहाँ पे आप ये फुलरिन को देख सकते हो, ये फुलरिन है, इसमें 60 Carbon, 60 Carbon एक दूसरे से कनेक्टेड है और एक फुटबॉल जैसा स्ट्रक्चर बना लेते हैं, इसलिए इसको हम सी सिक्सटी के नाम से भी जानते हैं। तो इसको क्या कहते हैं, सी सिक्सटी भी कहते हैं। इसमें 60 Carbon एसोसिएटेड दिख रहे हैं, इसका स्ट्रक्चर फुटबॉल की तरह होता है। और यहाँ पे ये देखिए six, six to seven, five to seven, actually five to seven carbon इस तरीके से रिंग के फॉर्मेशन में होते हैं। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? तो पहला स्टेटमेंट देखते हैं, फुलरिन को, फुलरिन को सी सिक्सटी भी कहा जाता है और ये एलोट्रोप होता है Carbon का और मौ-, बहुत स्टेबल होता है, ठीक है। ये सॉसर बॉल या फुटबॉल की तरह हमको दिखाई देता है, ये बात भी सही है। अगला बोला है it contain only few six member carbon carbon ring. इसमें बोल रहा है जो Carbon Carbon की रिंग होती है इसमें छह छह Carbon होते हैं, तो आंसर है फाइव या फिर सेवन Carbon होते हैं, मतलब थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट, करेक्ट नहीं है। चौथा स्टेटमेंट कह रहा है कि इसकी हार्डनेस डायमंड से कम है, ये बात सही है। हमें पता है कि डायमंड जो होता है वो सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, तो फुलरिन, अ, जो होगा वो उससे कम होगा, तो बिल्कुल ऑप्शन डी भी करेक्ट है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे अनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो है आप देखेंगे कि जो रिंग फॉर्मेशन होती है वो फाइव टू सेवन एटम्स के बीच में होती है, ना, ना कि सिक्स टू सिक्स के बीच में, ओके। तो यहाँ पे अगर दूसरे एलोट्रोप्स की बात करते Carbon के, तो डायमंड भी एक एलोट्रोप होता है और ग्रेफाइट भी एक एलोट्रोप होता है। ग्रेफाइट जो होता है वो बहुत अच्छा कंडक्टर होता है आपका इलेक्ट्रिसिटी का, और ग्रेफाइट में क्या होता है, हेक्सागोनल शेप में Carbon की लेयर्स होती हैं, मतलब छह छह Carbon आपको कहाँ मिलेंगे, यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। ये छह छह Carbon आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, यहाँ पर जो है आपको, अ, छह छह Carbon की रिंग देखने को मिलेंगी हेक्सागोनल शेप में, और एक लेयर दूसरे लेयर के ऊपर चिपकी हुई होती है और इनके बीच में एक कमजोर अट्रैक्शन फोर्स पाया जाता है। तो क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम हुआ था कि जो Carbon और Carbon की लेयर ग्रेफाइट्स में है उनके बीच में कौन सा अट्रैक्शन फोर्स है, तो उसे हम वंडर वॉल फोर्स कहते हैं। वंडर वॉल फोर्स आपने देखा होगा, ये जो लिजर्ड्स होती है, छिपकलियां ऐसे दीवार पे उठ-, उल्टी चिपकी हुई होती है, तो दीवार और छिपकली के बीच में भी जो फोर्स लग रहा है ना, वो कमजोर सा जो फोर्स है वो आपका वंडर वॉल फोर्स होता है। तो ये बहुत कमजोर सा फोर्स होता है ग्रेफाइट में, इसलिए यही रीजन है कि ग्रेफाइट का यूज हम एज अ लुब्रिकेंट, स्नेहक की तरह फैक्ट्रीज में करते हैं। एक्चुअली इसकी मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा होता है और इसलिए हम इसका लुब्रिकेंट की तरह उपयोग, स्नेहक की तरह उपयोग मशीनरी में करते हैं। तो ये कुछ एक्स्ट्रा बातें आपको ग्रेफाइट के बारे में पता होनी चाहिए। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। In diamond each carbon atom is bonded to four other carbon atom to form. एक Carbon एटम दूसरे Carbon एटम के त-, साथ इस तरीके से जुड़ा होता है और एक थ्री डी स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करता है। कुछ इस तरीके से आपको डायमंड देखने को मिलेगा। तो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। Option B is the right answer. देखिए ये थ्री डी स्ट्रक्चर डायमंड का होता है और ये आपको ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर इस तरीके से हेक्सागोनल शेप में देखने को मिलेगा, और ये दोनों ही दोनों है जो है वो एलोट्रोप्स होते हैं Carbon के। तो इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
चलो अब थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है ये, तो जो लोग साइंस बैकग्राउंड से होंगे तो फटाक से आंसर कर देंगे, लेकिन जिन लोगों ने काफी समय से साइंस नहीं पढ़ा तो हो सकता है दिक्कत हो, लेकिन आज आप सीख जाओगे। इसमें देखो बोला गया है कि इसमें कौन सा कंपाउंड या फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, इस कंपाउंड में कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है। तो ये जो सी डबल बॉन्ड ओ दिख रहा है ये फंक्शनल ग्रुप है, और इस फंक्शनल ग्रुप को हम क्या कहते हैं, कीटोन कहते हैं। तो कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, कीटोन है। देखिएगा कई बार हम Carbon के साथ OH का उपयोग करते हैं, तो OH का मतलब तो आपको पता है अल्कोहल होता है, ठीक है ना। OH का मतलब क्या होता है, अल्कोहल होता है। कई बार हम CHO use करते हैं, इसका मतलब एल्डिहाइड होता है। फिर हम कई बार C double O, C double bond O use करते हैं, इसे हम कीटोन कहते हैं। और COOH ये कार्बोक्सिलिक Acid होता है। अभी एसिडिक Acid के फॉर्मूले में हमने इसको देखा था। तो ये कुछ फंक्शनल ग्रुप होते हैं जिनको आपको याद रखना है। OH मतलब अल्कोहल, CHO मतलब aldehyde, C double O, C double bond O ketone और COOH आपका कार्बोक्सिलिक Acid होता है। तो ये फंक्शनल ग्रुप आपको याद रखने, केवल चार ही याद रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अब यहाँ पे एक केमिकल रिएक्शन है जो कि सनलाइट की प्रेजेंस में कराई जा रही है। तो X मतलब प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो CH4 का एक बॉन्ड टूटेगा और वहां से Cl connect हो जाएगा, तो मतलब CH3Cl बन जाएगा। तो CH3Cl कहाँ बन रहा है, ऑप्शन बी में बन रहा है, जिसको हम क्लोरोमीथेन कहेंगे, क्लोरोमीथेन कहेंगे। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अब सोप की बात करते हैं, तो सोप भी एक कार्बनिक compound है, वो भी कार्बोक्सिलिक Acid से बना हुआ होता है, है ना, जिसमें सोडियम और पोटेशियम आयन होते हैं जिनका यूज हम करते हैं सोप्स बनाने में। तो सोप जो होती है उसका एक हेड होता है और उसका एक टेल होता है, ठीक है। इसके जो मॉलिक्यूल होते हैं ना साबुन के, उसका एक हेड होता है और एक टेल होता है। इसी के बारे में क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, कौन सा स्टेटमेंट सही है। हाइड्रोफोबिक मतलब जिसको पानी से डर लगता हो, और हाइड्रोफिलिक जिसका पानी के प्रति अट्रैक्शन हो, आकर्षण हो। तो इसमें हेड क्या होता है, हाइड्रोफोबिक होता है या हाइड्रोफिलिक होता है, यही पूछा जा रहा है आपको। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। हमारा जो हेड होता है ये हाइड्रोफिलिक होता है, मतलब इसका अट्रैक्शन होता है पानी की तरफ, और हाइड्रोफोबिक क्या होती है, टेल होती है जिसको पानी से डर लगता है। कोई दिक्कत नहीं, ऐसे समझ लेते हैं। देखिए ये साबुन का स्ट्रक्चर है, यहाँ पे गंदगी है, कोई ऑयल है, ग्रीस है, तो ग्रीस की तरफ आपको टेल देखने को मिलेंगी और टेल जो होगी वो हाइड्रोफोबिक होगी, इसका पानी के साथ कोई अट्रैक्शन नहीं होगा, इसलिए इस गंदगी को ही निकाल लेगी। और ये हेड होते हैं, हेड जो होते हैं वो हाइड्रोफिलिक होते हैं, इनका पानी के साथ अट्रैक्शन होता है। और इस तरीके की जो स्ट्रक्चर बनती है इसको मिसल के नाम से जाना जाता है। तो हाइड्रोफोबिक हेड मतलब polar head pointing towards water, water के प्रति अट्रैक्ट होता है, और हाइड्रोफोबिक जो कि गंदगी की तरफ या डर्ट की तरफ पॉइंट करता है, और ये, अ, हाइड्रोफोबिक मतलब इसे पानी से डर लगता है, और यही रीजन है कि ऑयल या गंदगी को निकाल लेता है, ठीक है ना। तो ये पूरी टेल है और ये पूरा हेड है, ठीक है ना। ये जो पोटेशियम और आपको, अ, सोडियम आयन देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, A student studies that soap molecule has two ends. कोई एक स्टूडेंट स्टडी कर रहा है कि सोप, सोप जो मॉलिक्यूल है उसके दो एंड हैं, एक हेड है और एक टेल है। One of which is the ionic end and other is a carbonic chain. एक आयोनिक एंड है और दूसरी कार्बोनिक चेन है। अभी देखिएगा आपने, एक आयोनिक एंड है और एक कार्बोनिक चेन है, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। Which option explain the interaction of soap molecule with oil? तो सोप मॉलिक्यूल ऑयल के साथ कैसे इंटरेक्ट करते हैं? तो आपने देखा यहाँ पे कार्बोनिक चेन जो है वो टेल की तरफ है, गंदगी की तरफ है, और जो आयनिक सब्सटेंस है वो पानी की तरफ होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C, carbonic chain end of the soap interact with the oil. तो कार्बोनिक चेन मतलब जो टेल होती है वो किसके साथ इंटरेक्ट करती है? ऑयल के साथ, जबकि जो हेड होता है वो वाटर के साथ इंटरेक्ट करता है। अभी हमने देख लिया, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कौन सी प्रॉपर्टी आयोनिक कंपाउंड की है। तो आयनिक कंपाउंड मैंने सिखाया आपको, बहुत स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फोर्स है, मतलब इनके मेल्टिंग पॉइंट हाई होते हैं, बॉइलिंग पॉइंट हाई होते हैं, और they conduct electricity in the solution are in the molten state, मतलब जिसको पानी में मिला दिया जाए नमक को तो ये इलेक्ट्रिसिटी को पास कर देते हैं, लेकिन सॉलिड फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं करते। मतलब दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो रहे हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। अभी हमने सीखा था। चलिए अगली बात करते हैं, what type of flame is produce when the oxygen supply is sufficient. अब देखिएगा, किसी भी चीज़ को जलने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, और जब कोई चीज़ ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलती है तो उसको हम कंबशन बोलते हैं या दहन बोलते हैं। सुना होगा ना आपने, किसी चीज़ का दहन हो रहा है, कंबशन हो रहा है। तो किसी भी चीज़ का कंबशन होने के लिए आपको क्या लगता है, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। जब ऑक्सीजन सफिशिएंट मात्रा में अवेलेबल होती है, जैसे कि अगर आप गैस सिलेंडर में जो हमारा गैस चूल्हा होता है वो जलाते हैं तो ब्लू कलर की फ्लेम जलती है, मतलब इसके पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम कंप्लीट कंबशन बोलते हैं। और जब ऑक्सीजन की सप्लाई कम होती है तो फ्लेम का कलर येलो हो जाता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, इनकम्प्लीट कंबशन बोलते हैं। और जब सफिशिएंट सप्लाई और मतलब बहुत कम सप्लाई होती है, जैसे कि कैंडल, कैंडल का जो इनर पोर्शन होता है वो ब्लैक कलर का दिखाई देता है, रीजन कि वहां पे ऑक्सीजन की सप्लाई कम है तो कंप्लीट कंबशन नहीं हो रहा है, इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है। तो बोला जा रहा है कि जब ऑक्सीजन की सफिशिएंट सप्लाई है तो कंबशन कैसा होगा, कंप्लीट कंबशन होगा। और कंप्लीट कंबशन आप देख सकते हैं हमारे गैस चूल्हे में, और ब्लू कलर की फ्लेम आपको दिखाई देगी, दिखती है ना ब्लू कलर की फ्लेम। जब तक आप उसमें कोई कंटेनर, कोई कढ़ाई, कोई पतीला ना रखो तो आपको ब्लू कलर की फ्लेम दिखाई देती है, क्योंकि ऑक्सीजन की सफिशिएंट सप्लाई है और कंबशन कंप्लीट हो रहा है। ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे अलग-अलग टाइप ऑफ कंबशन मैंने आपको बताया है। एक होता है रैपिड कंबशन, जिसमें बहुत फास्ट कंबशन होता है, बहुत तेजी से दहन होता है, बर्नर ऑफ एलपीजी, ये रैपिड कंबशन का एग्जाम्पल है। अगले होते हैं स्पॉन्टेनियस कंबशन, मतलब जिसमें कंबशन या दहन की प्रक्रिया अपने आप स्वतः ही शुरू हो जाती है, जैसे कि जंगलों में आग लगना। कोई जंगलों में आग लगाने नहीं आया है, क्या होता है, आंधी चलती, तूफान चलती है, बांस के पेड़ टकराते, पत्ते टकराते, आग लग जाती है। तो जब कंबशन अपने आप हो जाए, या फिर हमारी जो कोयल माइंस होती है वहां पे मीथेन गैस होती है, कई बार फायर डंप हो जाता है, कई बार ब्लास्ट हो जाता है, तो ये स्पॉन्टेनियस कंबशन कहलाता है।
नेक्स्ट होता है एक्सप्लोजन। और जब फटाके फोड़ते हो आप, बम फोड़ते हो, तो बहुत ज़्यादा हीट, बहुत ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस होती है और वो कंबशन क्या कहलाता है, एक्सप्लोजन कहलाता है। तो आपको ये डिफरेंट टाइप ऑफ कंबशन भी पता होना चाहिए, रैपिड, स्पॉन्टेनियस और एक्सप्लोजन। ठीक है, नेक्स्ट है द कुकिंग गैस, मतलब एलपीजी गैस में मेनली क्या होता है। तो जो हमारी कुकिंग गैस है, एलपीजी गैस होती है, उसमें मेनली, मेनली ब्यूटेन होता है और ब्यूटेन का फॉर्मूला सी फोर एच टेन होता है। अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था। ये नेचुरल गैसेस होती है और नेचुरल गैसेस का कोई कलर नहीं होता, कोई स्मेल नहीं होती। आप कहेंगे नहीं मैम आप तो गलत बोल रही हैं, हमारे घर से जब एलपीजी गैस लीक होती है तो हमको स्मेल आती है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि नेचुरल गैस में तो कोई स्मेल नहीं होती है। इसी बात का पता लगाने के लिए मारकैप्टन गैस को उसमें ऐड कर दिया जाता है और जो आपको स्मेल, स्मेल होती है एलपीजी गैस की, वो मारकैप्टन गैस के कारण होती है। तो ब्यूटेन आपकी एक नेचुरल गैस है जिसका यूज हम एलपीजी गैस सिलेंडर में करते हैं। सी फोर एच टेन इसका फॉर्मूला आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं एथेनॉल के बारे में। एथेनॉल मतलब C two H five O H के बारे में बात कर रहे हैं। जो आपका जो अल्कोहल वगैरह होती है ना, ड्रिंकिंग पर्पस के लिए जो अल्कोहल यूज की जाती है वो एथेनॉल ही होती है, C two H five O H. O H group है मतलब अल्कोहल की बात हो रही है। तो एथेनॉल का यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट पूछा है, तो एथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट जो है वो 78.37 डिग्री सेल्सियस होता है। तो इस हिसाब से ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, Which of the following is used as a fuel in a car along with a petrol? Petrol के साथ किसे मिलाया जाता है एज अ फ्यूल? तो आंसर हो जाएगा ethane, sorry ethanol. Option D is the right answer. Ethanol को मिलाया जाता है, पेट्रोल और एथेनॉल को मिलाया जाता है। ये तो पॉलिसी आपने न्यूज में भी सुनी होगी। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following is use of ethanol. Ethanol का यूज क्या है? तो पहले तो आपने इसको पेट्रोल वगैरह में यूज किया, ड्रिंकिंग पर्पस में अल्कोहल में यूज कर रहे हैं। हमारे जो कफ सिरप्स होते हैं उसमें भी हम अल्कोहल का यूज करते हैं। तो और मैन्युफैक्चरिंग पेंट्स, मतलब all of the above is the right answer. Option D is the right answer. Next बात करते हैं, while cooking if the bottom of vessel is getting blackened on the outside it mean that. अब आपने पतीला रखा है गैस पे, चूल्हे पे, और वो पतीला नीचे से काला हो रहा है, इसका ये क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि ये जो कंबशन हो रहा है वो प्रॉपरली नहीं हो रहा है, मतलब the fuel is not burning completely. तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है कैटायन इज फॉर्म्ड व्हेन। अब कैटायन और एनायन की कहानी आपको पहले भी मैंने बताई है। जैसे कि हम NaCl की बात करते हैं तो Na पॉजिटिव होता है और Cl नेगेटिव होता है। यहाँ तक तो कोई समस्या नहीं है। पॉजिटिव का मतलब है कि इसने इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया है, नेगेटिव का मतलब है इसने इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया है। और नेगेटिव जो होंगे वो किसकी तरफ जाएंगे? एनोड की तरफ जाएंगे ना, और जो पॉजिटिव होंगे वो कैथोड की तरफ जाएंगे। यस और नो?
क्योंकि कैथोड माइनस होता है और माइनस और प्लस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, एनोड प्लस होता है तो माइनस और प्लस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, तो जो नेगेटिव आयन होगा वो एनोड की तरफ जाएगा, इसलिए हम इसको एनायन बोलते हैं। पॉजिटिव जो आयन है वो कैथोड की तरफ जाएगा, इसलिए हम इसको कैटायन बोलते हैं। ठीक है, अब पूछा है कैटायन कैसे फॉर्म होते हैं, जब इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं तब ये कैटायन फॉर्म होते हैं, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है from which of the following substance pencil lead is form. हमारे जो पेंसिल की लीड होती है वो किससे इसका फॉर्मेशन होता है, तो आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट का यूज किया जाता है पेंसिल की लीड बनाने में, option D. Ester is form by the reaction when. अब ईस्टर का फॉर्मेशन कब होता है, अब बहुत से लोगों को हो सकता है ना पता हो कि ईस्टर क्या हो, तो आइए पहले हम देखते हैं ईस्टर का फॉर्मेशन कैसे होता है। जब Acid और अल्कोहल को मिलाया जाता है तो ईस्टर का फॉर्मेशन होता है। Acid और अल्कोहल को मिलाने से क्या बनता है, ईस्टर बनता है। नेक्स्ट बात की जा रही है which of the following can be use for denaturalisation of ethyl alcohol. अब देखिए जो एथिल अल्कोहल है, एथिल, एथाइल अल्कोहल होती है जिसका यूज ड्रिंकिंग पर्पस में कर रहे हैं, उसको पॉइजनस बनाने के लिए या फिर लोग उसका उपयोग ना करें, उसको कंज्यूम ना करें, इसलिए उसमें कुछ सब्सटेंस मिलाए जाते हैं जिसको हम मिथाइल अल्कोहल कहते हैं, जिसके बाद ये थोड़ी सी पॉइजनस हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट है, ये सारी चीज़ों को यहाँ पर एड ऑन किया जाता है। नेक्स्ट है कोवेलेंट कंपाउंड के बारे में स्टेटमेंट बताना है। हाई मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट होते हैं, सॉल्युबल होते हैं वाटर में, formed between atom of metal and non-metal, are formed by sharing of electron and bonding atom। तो कोवेलेंट बॉन्ड पहले तो वीक होते हैं, मतलब मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी कमजोर होगा, हाई नहीं होगा, लो होगा। वाटर में सॉल्युबल नहीं होते क्योंकि जनरली गैसेस होती हैं। अब Metal और Non - Metal के बीच में नहीं, Non - Metal और Non - Metal के बीच में बनते हैं। हाँ, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से जरूर बनते हैं, मतलब ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी। तो कितने आसान क्वेश्चन आपने देखे हैं। अब देखिएगा यहाँ पर एक कोई कंपाउंड है, इसमें फंक्शनल ग्रुप कौन सा है आपको बताना है। अल्कोहल है, कार्बोक्सिलिक Acid है, कीटोन है या एल्डिहाइड है। सेशन अच्छे से देखा होगा तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, जो भी आंसर होगा कमेंट में दीजिएगा। सो आई होप आपको ये Carbon और उसके यौगिक से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे वो मैंने समझाने की कोशिश की है यहाँ पे। एक बार आप इसको दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको पूरी चीज़ें दिमाग में सेट हो जाएंगे, ठीक है ना। इसके अलावा आप रेफरेंस जो एनसीईआरटी की क्लास टेंथ की बुक है ना, उसमें Carbon और उसके compound का एक पूरा चैप्टर है, तो वहां से भी इस पूरे चैप्टर को आप पढ़ सकते हैं, तो कॉन्सेप्ट और ज़्यादा बिल्ड हो जाएंगे आपके। So thank you so much, हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Take care and bye bye.